नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Englishaniyat पर। और आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो आपके एग्ज़ाम से बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो टॉपिक का नाम है short story and its elements. इस वीडियो में हम जानेंगे कि Short Story होती क्या है और इसके जो फाइव elements हैं, मेन elements फाइव हैं, जो कि एक है प्लॉट, फिर एक character, setting, conflict और थीम। तो इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे दोस्तों। अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आराम से पहुंच जाए। तो चलिए आज की अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं Short Story के डिफिनीशन से। तो जानते हैं कि Short Story होती क्या है। तो a short story is a piece of prose fiction that typically can be read in one sitting and focuses on the self-contained incident or series of linked incidents with the intent of evoking a single effect or mood. अब इसका मतलब क्या हुआ? तो Short Story वो स्टोरी होती है, ये एक्चुअली ये पीस ऑफ प्रोज फिक्शन होता है। फिक्शन मतलब कहानी होती है, प्रोज मतलब होता है गद्य। गद्य क्या होता है? जो कि किसी भी कविता में ना लिखी हो, मतलब कविता के रूप में ना लिखी हो, है ना, जो कि पोइट्री नहीं होता है, तो वो एक प्रोज होता है। ठीक है, तो a piece of prose fiction होता है, एक गद्य में लिखी हुई कहानी का एक टुकड़ा होता है, एक प्रकार होता है, that typically can be read in one sitting, जो कि मोस्ट ऑफ द लोग क्या करते हैं कि एक ही बार में पढ़ लेते हैं। Short Story बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती है, है ना, तो उसको एक ही बार में बैठकर पढ़ा जा सकता है। And focuses on the self contained incidents, और जो सेल्फ कंटेन्ड इंसिडेंट्स होती हैं या फिर series of linked incidents, series of linked incident होती हैं। सीरीज ऑफ लिंक्ड इंसिडेंट्स का क्या मतलब है कि एक सीरीज से दूसरी सीरीज, एक कड़ी से दूसरी कड़ी, दूसरी कड़ी से तीसरी कड़ी, ऐसे करके कई कड़ियाँ होती हैं इंसिडेंट्स की, घटनाक्रम की, जिनको जोड़ करके एक स्टोरी बनती है, है ना। जब आप कोई स्टोरी सुनते हैं या स्टोरी किसी को बताते हैं तो कैसे बताते हैं कि एक राजा था, वो बड़ा हुआ, फिर उसने ये राज्य की जीता, उसने ये किया, उसकी रानी थी, ये, तो ये सारी चीज़ें एक सीरीज ऑफ इंसिडेंट्स होती हैं, है ना। तो इस तरह से Short Story क्या होता है, a series of linked incident होता है। ठीक है, जिसमें बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं जो एक दूसरे से लिंक होते हैं। और ये किस लिए सुनाया जाता है, with the intent of evoking a single effect और मूड। ठीक है, मतलब एक कोई सीख देने के लिए, एक कोई सीख को जगाने के लिए, जागृत करने के लिए एक Short Story सुनाई जाती है। ठीक है, Short Story होता क्या है आपने समझ लिया, फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। एक Short Story प्रोज फिक्शन का एक पीस होता है जो कि एक ही बार के में बैठने पर पढ़ा जा सकता है। एक ही बार में बैठने के पढ़ा जा सकता है का मतलब क्या होता है, जो कि हमारे नॉवेल्स होते हैं, प्लेस होते हैं, ड्रामाज होते हैं, बहुत बड़े-बड़े होते हैं, है ना। तो नॉवेल्स हमारे फाइव एक्ट्स, फाइव सीन्स, इन सबसे बटी होती हैं।
तो जो Short Story होती है उसमें ऐसा कुछ नहीं होता, तो बहुत ही छोटी होती हैं short stories, इसलिए यहाँ पे इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जा सकता, किया जा रहा है कि वो एक ही बार बैठने पड़ जाती है। और उसमें क्या होता है, सीरीज ऑफ लिंक्ड इंसिडेंट्स होती हैं और बहुत सारे घटना होते हैं जो कि एक कोई सीख देने के लिए लिखी या पढ़ी जाती है। ठीक है, तो ये तो हो गई Short Story. अब जानते हैं इसके फाइव की elements कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों जो short stories के elements होते हैं उनका पहला एलिमेंट क्या है, प्लॉट। अब प्लॉट क्या होता है आपको एक बार मैं पढ़ के बताता हूँ, फिर उसको अच्छे से हिंदी में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। ठीक है, तो a simple way to define plot is to call it a sequence of events in your narrative. It is a cause and effect chain of events that has a beginning point, a climax and a resolution. अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, एक प्लॉट क्या होता है, a simple way to define plot is to call it a sequence of events in your narrative. एक सही सिंपल या सरल तरीका क्या है प्लॉट को डिफाइन करने का, हम इसको सीक्वेंस ऑफ इवेंट बोल सकते हैं। सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स, इवेंट्स मतलब क्या होते हैं कि जो भी घटना घट रही है उसके क्या क्रम है, है ना। जो भी घटना, मतलब घटना का मतलब क्या है, जब हम कोई कहानी बताते हैं तो उसमें कुछ हुआ होता है, कोई कुछ कहीं, कोई कहीं शादी कर लेता है, कोई कहीं जा रहा होता है, कोई कोई किसी का दोस्त बनता है, तो कैसे कैसे क्या क्या होता है, वो सारे घटनाक्रम होते हैं, है ना। तो उन सभी को एक सीक्वेंस के रूप में, एक क्रम के रूप में रखते हैं। तो अपने नरेशन में जब हम किसी को कुछ बताते हैं तो उन सभी को क्रम के रूप में रखते हैं, तो वही हमारा प्लॉट कहलाता है। ठीक है, क्या कहते हैं इसको, अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। ठीक है, अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स। अच्छा, it is a cause and effect chain of event. Cause and effect chain क्या होता है, देखिए, जब कोई दूसरा काम हो रहा होगा कहीं पे, उससे पहले कोई काम हुआ होगा जिसके वजह से ये काम हुआ। मतलब इसका कैसे हम आपको समझाएं, देखिए मान लीजिए किसी कहानी में कोई राजा होता है, वो किसी चोर को कोई सज़ा देता है। क्यों देता है? क्योंकि चोर ने चोरी की। ठीक है, तो ये जो काम है चोर चोरी करने का, ये एक काम है जिसकी वजह से दूसरा काम हुआ सज़ा देने का। अगर चोर चोरी नहीं करता तो राजा सज़ा नहीं देता। ठीक है, तो इस तरह से प्लॉट में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा कॉज एंड इफेक्ट चेन्स होते हैं। मतलब एक कोई काम होता है उसकी वजह से दूसरा काम भी होता है, तो वो हमारा कॉज एंड चेन इफेक्ट होता है। ठीक है, और क्या होता है, and it has a beginning point, a climax and a resolution. और इसका एक बिगिनिंग पॉइंट होता है प्लॉट का, मतलब कहीं से कोई कहानी शुरू होगी, उसका एक क्लाइमैक्स होगा मेन जहाँ पे जाके कहानी मोड़ लेगी, और उसका एक रिजोल्यूशन होगा जहाँ पे जाकर के कहानी ख़त्म होगी, कोई हमको सीख देगी। ठीक है, आप कोई मूवी देखते हैं तो मूवी में सबसे पहले क्या होता है, दिखाता है कि हीरो बहुत ज़्यादा गरीब है। ठीक है, तो वो बिगिनिंग ऑफ होता है प्लॉट, ठीक है। फिर वो गरीब क्या करता है, इतना मेहनत करता है, फिर बहुत अमीर बन जाता है। फिर बहुत अमीर वहाँ पर क्लाइमैक्स शुरू हो जाता है, क्योंकि जब वो अमीर बनता है तो वो जिस हीरोइन को प्यार करता था उसके पापा बहुत अमीर थे, तो उनसे लड़ाई वड़ाई करता है, जो भी करता है, तो वो क्लाइमैक्स होता है। फिर रिजोल्यूशन अंत में क्या निकलता है कि हीरो हीरोइन शादी कर लेते हैं, ठीक है। तो इनके जो बीच का हिस्सा रहा है उसके हमको क्या सीख मिलती है, वो हमारा मेन थीम होता है, है ना। और जो रिजोल्यूशन निकलता है अंत में परिणाम क्या निकलता है, वो हमारा रिजोल्यूशन होता है। तो इसी तरह से Short Story में भी होता है कि किसी कहानी का सबसे पहला कोई शुरुआत होगा, उसके बाद उसका क्लाइमेक्स होगा, बीच का पार्ट होगा, और फिर उसका उसका रिजोल्यूशन होगा। तो ये आपको समझ में आया। फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। प्लॉट क्या होता है, एक बहुत ही सरल तरीका है प्लॉट को ये डिफाइन करने का कि उसको हम सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स बोल सकते हैं, ठीक है। जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट होता है वो हमारे प्लॉट्स कहलाते हैं। इसमें कॉज एंड इफेक्ट चेन होता है इवेंट्स का, और इसका एक प्रॉपर बिगिनिंग होता है, क्लाइमेक्स होता है और अंत होता है, रिजोल्यूशन होता है, ठीक है। अच्छा, तो प्लॉट के भी छः प्रकार होते हैं। छः प्रकार का मतलब है कि आपकी कहानी कैसे शुरू होती है, कैसे ख़त्म होती है, वो देखेंगे। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि एक प्रॉपर बिगिनिंग होती है, प्रॉपर एंड होता है, वो कैसे होता है। सबसे पहले क्या होता है प्लॉट में, एक्सपोजिशन। एक्सपोजिशन किससे बना है? एक्सपोज से। एक्सपोज का मतलब क्या होता है? खुलना, ठीक है। तो जब कोई सीन या कोई मूवी या कोई भी Short Story कहीं पे शुरू होता है, जहाँ पे हम बैकग्राउंड का इन्फॉर्मेशन देते हैं, है ना। जब आप कोई मूवी देखते हो तो आपको बैकग्राउंड में एक बताता है ना, पहले नरेट करता है स्टोरी, जैसे साल 1947 में जब भारत देश आज़ाद हुआ, तो ऐसे करके एक बैकग्राउंड में स्टोरी चलती है। फिर उसके बाद उसमें बताता है कि हमारे जवाहरलाल नेहरू जाकर के फिर उस समय देश के राष्ट्र प्रधानमंत्री बने, तो जवाहरलाल नेहरू एक कैरेक्टर हो गया। सेटिंग क्या है उसमें 1947 का जब हमारा देश आज़ाद हो रहा है। तो ये सारी जो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, ज़रूरत ज़रूरी वाले बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, जो सेटिंग, जो कैरेक्टर, इनके बारे में जो जानकारी देता है स्टार्टिंग में, सबसे ओपन जब शुरू होता है कोई मूवी या कोई Short Story, तो वो हमारा एक्सपोजिशन कहलाता है, ठीक है। अच्छा, प्लॉट में फिर उसके बाद क्या होता है, ओपनिंग इंसिडेंट, ठीक। अब मूवी तो शुरू हो गई, तो कोई पहला इंसिडेंट तो होगा, है ना। जैसे कोई मान लीजिए हीरो वाली मूवी रहती है, तो जब मूवी शुरू हो गई उसमें कोई हीरो है, गोपी नाम है उसका, अब वो गया, वो जाके मार धाड़ करने लगा, तो वो ओपनिंग इंसिडेंट हो गया जहाँ पे मेन कैरेक्टर का कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है, ठीक है। तो वो ओपनिंग इंसिडेंट कहलाता है। फिर राइजिंग एक्शन, राइजिंग एक्शन क्या होता है, the conflict develops and takes on newer more complicated incidents leading to the climax.
ठीक, राइजिंग एक्शन क्या होता है कि जो कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हुआ, मतलब जो ओपनिंग सीन में कोई ऐसा काम हुआ हीरो के साथ, प्रोटैगनिस्ट के साथ, ठीक है, जिससे कोई कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हुआ। कॉन्फ्लिक्ट मतलब क्या होता है कि अंदर से अपने आप में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहना, कोई चीज़ का सही निर्णय ना ले पाना, तो वो और ज़्यादा बढ़ता है क्लाइमेक्स की तरफ ले जाने के लिए, वही होता है हमारा राइजिंग एक्शन। ठीक है, क्लाइमेक्स आता है, क्लाइमेक्स में क्या पता चलता है, the conflict reaches a peak, जब वो कंफ्यूजन एक पीक पे पहुँच जाता है। ठीक है, एक, एक सबसे हाईएस्ट स्पेस पे, हाईएस्ट पॉइंट पे पहुँच जाता है, which then leads to a change in the course of events, giving the readers a new understanding of the story either through an event और एन इंसाइट। ठीक है, तो क्लाइमेक्स क्या होता है, जहाँ पर पे जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो हीरो का सबसे पीक पे पहुँच जाता है और वहाँ से कुछ ऐसा इवेंट होता है, कुछ ऐसा घटनाक्रम घटता है जिससे कि उस स्टोरी के बारे में अच्छे से जो हमारे राइटर हैं, सॉरी रीडर हैं या फिर जो व्यूअर हैं, उनको समझ में आता है कोई भी स्टोरी की अब इसका मतलब क्या है। मतलब इसका हमारा कहने का क्या है कि जब आप कोई मूवी देखना शुरू करते हैं तो जब स्टार्ट में मूवी होती है उसके बाद कोई और काम होता है, ओपनिंग इंसिडेंट होता है, फिर उसके बाद राइजिंग एक्शन होता है, कोई और काम अच्छे से फिर और बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, फिर उसके बाद जो क्लाइमेक्स आता है। क्लाइमेक्स मतलब कि जब इन सभी घटनाक्रमों का मिला करके कोई एक बड़ा घटनाक्रम होता है जिससे आप पीछे की सारी बातें क्यों होती हैं वो जान जाते हैं, है ना। तो उस तरह से जो हमारा क्लाइमेक्स होता है वो डिफाइन किया गया है। अब फिफ्थ नंबर पे क्या आता है, फॉलिंग एक्शन। फॉलिंग एक्शन क्या होता है, the conflict get resolve and action slow down. जो झगड़ा जिस चीज़ के लिए इन तीनों एक्ट्स में हुआ, इन तीनों चीज़ों में हुआ, ठीक है, इन तीनों चीज़ों में जिस चीज़ के लिए झगड़ा होता है वो क्या होता है कि वो कॉन्फ्लिक्ट, वो कन्फ्यूज़न रिजॉल्व होने लगती है। रिजॉल्व होने का मतलब है उसका समाधान निकलने लगता है और जिसकी वजह से एक्शन जो है वो स्लो डाउन हो जाता है। जो वहाँ पे काम हो रहा होता है किसी भी short story में वो धीमा हो जाता है। और लास्ट में रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन क्या होता है, the conflict ends leaving the reader fulfilled. तो लास्ट में जो रिजोल्यूशन निकलता है उसमें एंडिंग के सीन दिखाए जाते हैं, एंडिंग के बात बताई जाती है, एंडिंग की कहानी सुनाई जाती है, जैसे कि जो राइटर होता है वो फुलफिल्ड हो जाता है, संतुष्ट हो जाता है कि हाँ ठीक है चलो अच्छा हुआ, अंत में ये हुआ। ठीक है, तो इस तरह से प्लॉट के हमारे सिक्स ऐसे टाइप्स हैं जो कि डिस्क्राइब करते हैं प्लॉट होता क्या है। किसी भी कहानी का एंड, शुरुआत से लेकर के एंड तक के जो घटनाक्रम होते हैं वो हमारा प्लॉट कहलाता है। आप ये एक शब्द में समझिए। ठीक है, बढ़ते हैं अपने अगले टाइप की ओर। तो अगला क्या है हमारा, सेकेंड है कैरेक्टर। तो कैरेक्टर क्या होता है आप तो बहुत अच्छे से जानते होंगे। Your character are the people, animal और other figure who appeared in your stories. ठीक है, मतलब कि कैरेक्टर क्या होते हैं कि वे लोग या कोई जानवर या कोई भी अदर फिगर जो कि स्टोरी में दिखाए जाते हैं। अच्छा, क्या दिखाए जाते हैं?
They perform actions and say dialogue to move the story along. Without character a story can not exist. वो क्या करते हैं, वो एक्शंस करते हैं। एक्शन करते हैं इसका मतलब नहीं मार धाड़ करते हैं, एक्शन मतलब कोई काम होता है, ठीक है। जो कोई, जे कोई, वो लोग कोई ना कोई काम करते हैं और डायलॉग्स बोलते हैं जिससे कि स्टोरी हमारी मूव करती रहती है, आगे बढ़ती रहती है, ठीक। तो आप कैरेक्टर के बारे में तो आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है नहीं, तो आप कैरेक्टर तो बहुत अच्छे जानते होंगे। जैसे क्या होता है कि किस कोई मूवी आप देख रहे हैं, उसमें मान लीजिए सलमान खान एक्टर है, अक्षय कुमार एक्टर है, तो वो कोई ना कोई कैरेक्टर होगा, है ना, वो हीरो होगा, हीरो दिख रहा है तो वो कैरेक्टर हीरो एक कैरेक्टर है, इसको हम प्रोटैगनिस्ट बोलते हैं अपने literature के लैंग्वेज में, ठीक है। हीरो को क्या बोलते हैं, प्रोटैगनिस्ट, ठीक है। हीरोइन को हीरोइन भी बहुत ज़्यादा बहुत बहुत जगहों पे बोलते हैं, और बहुत जगहों पे फीमेल प्रोटैगनिस्ट, जब कोई फीमेल एक्ट्रेस या फिर फीमेल फिगर किसी कहानी को लीड कर रही होती है तो उनको फीमेल प्रोटैगनिस्ट बोलते हैं, ठीक। तो जब भी कोई कैरेक्टर, वो कैरेक्टर क्या होता है, कैरेक्टर आप अच्छे समझ गए कि जब भी कोई पीपल, एनिमल या अदर फिगर होता है जो कि स्टोरी में उसके एक्शन को करता है और डायलॉग्स को बोलता है जिससे कि स्टोरी आगे बढ़ती रहती है। तो इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है नहीं, बढ़ते हैं अपने अगले, अ, एलिमेंट पे। अच्छा, अब ये जो है हमारा एलिमेंट, ये one of the most important element है किसी भी स्टोरी में, Short Story में, नॉवेल में, प्ले में, ड्रामा में, किसी चीज़ में, कि सेटिंग इसका क्या होता है। अब सेटिंग क्या होता है इसके बारे में पढ़ते हैं। This element of a short story is crucial in making it real to the reader. The setting establish, establishes a time, place and environment in which the characters and events of the story are based. इसका मतलब क्या हुआ कि जो सेटिंग होता है ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल होता है किसी Short Story का, क्योंकि ये क्या करता है, ये कहानी को रियल बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। रियल बनाने का मतलब क्या है, अच्छा आगे पढ़ते हैं, अभी आप आराम समझ जाएंगे। The setting establishes a time, place and environment in which the characters and event of the story are based. मतलब क्या हुआ कि सेटिंग वो चीज़ होती है कि जो भी किसी भी स्टोरी को सही या रियल बनाने में मदद करती है, उसके टाइम को, उसके प्लेस को और उसके वातावरण को, एनवायरनमेंट को डिस्क्राइब करके, एक्सप्लेन करके। मतलब क्या है कि जब मैं आपसे कोई, कोई कहानी सुना रहा हूँ तो अगर मैं कहूँ कि, अ, ठंडी का दिन था और रोहन हाफ टी शर्ट पहन के जा रहे थे और उनको बिल्कुल भी ठंडी नहीं लग रही थी और वो सामने देखे एक बर्फ़ बिक, बर्फ़ बिक रहा था बाज़ार में, तो ये सारे चीज़ें सेटिंग को बहुत ज़्यादा अलग कर देती हैं। क्यों? क्योंकि जब ठंडी का दिन होता है तो पहली बात तो बर्फ़ बिकती नहीं है, है ना, बहुत रेयरली देखा जाता है। ठंडी के मौसम में कोई नॉर्मल लोग हाफ टी शर्ट पहन करके या बनियान पहन करके तो नहीं घूमते हैं, है ना। और मैं अगर दिखाऊं ठंडी का दिन था और वहाँ पे बहुत ढेर सारे फूल खिले हुए थे, क्योंकि ठंडी में बहुत बहुत कम फूल वगैरह आपको दिखते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, अनरियल बनाती हैं किसी भी स्टोरी को। सेटिंग क्या होता है, सेटिंग क्या करता है कि किसी भी प्ले में या फिर किसी भी Short Story में कोई चीज़ कितनी ज़रूरत है उस चीज़ को दिखाता है। मतलब क्या हुआ कि गर्मी का दिन है तो पीछे खूब अच्छे से धूप दिखा दिया, है ना, और फिर ढेर सारे लोग पानी में स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, वो गर्मी के दिनों में होता है ना, लोग गर्मी से परेशान होते हैं, और कूलर चल रहा है, एसी चल रहा है, उसमें लोग बैठे हुए हैं। तो ये सारे सेटिंग्स पे डिपेंड करता है कि किस तरह से वो किस टाइम, किस प्लेस, किस इन्वायरमेंट के बारे में बातें कर रहा है, है ना। तो वो होता है हमारा सेटिंग। फिर सेटिंग में क्या शो करता है यहाँ पे, पहला क्या होता है, टाइम। टाइम दिखाता है। टाइम क्या है, मान लीजिए कि बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं और रात का समय हो गाँव में, तो गाँव में तो इतना आपको तेज रोशनी मिलती नहीं है कि आप बच्चे क्रिकेट खेलें और आपको कोई फ़र्क ना पड़े, आप आराम से खेल सकते हैं रात में, नहीं ना। तो बच्चे अगर क्रिकेट खेल रहे हैं और रात का टाइम है तो फिर वो तो गलत हो गया। तो टाइम क्या है कि a story is usually set in a time period. This includes the historical time of the story, it specific time frame and even the time of the day when the event take place. क्या होता है कि जो Short Story होती है फिर कोई भी स्टोरी होती है वो एक टाइम पीरियड में सेट होती है, है ना, एक समय की बात होती है, कहते हैं ना एक समय की बात है, तो वो एक कोई टाइम पीरियड होती है। तो क्या करती है, this includes the historical time of the story, it specific time frame and even the time of the day when the event take place. तो इसमें हम क्या दिखाते हैं कि अगर मान लीजिए कोई हिस्टोरिकल टाइम है, कोई स्टोरी हम सुना रहे हैं, बहुत ज़्यादा हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए मैं आपको महाभारत की बातें सुना रहा हूँ, तो अगर मैं महाभारत का सुनाते सुनाते आपको बताऊँ कि वहाँ पे पंखा चलने लगा, वहाँ पे फ़ैन चलने लगे, एसी कूलर चलने लगा, तो वो तो होता नहीं है, क्योंकि महाभारत के टाइम में एसी कूलर तो था नहीं, है ना। तो इस तरह से जो टाइम होता है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है हमारे सेटिंग में। प्लेस क्या होता है? Place is the geographical landscape, real or imaginary, where a particular story unfolds. मतलब प्लेस वो होता है, ज्योग्राफिकल लैंडस्केप होता है। ज्योग्राफिकल लैंडस्केप आप समझ रहे होंगे, भू का एरिया, क्षेत्र, कोई जगह है, वो चाहे वास्तविक हो चाहे इमेजरी हो, जहाँ पे एक कोई स्टोरी खुलती है या शुरू होती है। अब मैं आपसे बताऊँ कि आ, अमेरिका में महाभारत का युद्ध हुआ हो रहा था, ऐसा तो हो नहीं सकता। महाभारत का युद्ध कहाँ होता? कुरुक्षेत्र में, है ना। तो अमेरिका में तो है नहीं, वो इंडिया में है। तो इसलिए प्लेस बहुत ज़्यादा मायने रखता है। उसी तरह environment, the environment of the story can include anything from weather condition to social, cultural, political backdrop to a given story.
एनवायरनमेंट क्या होता है कि किसी भी स्टोरी में जो सोशल मतलब सामाजिक, कल्चरल, पॉलिटिकल जो बैकग्राउंड्स होते हैं, जो आसपास के लोग होते हैं, आसपास का जो एनवायरनमेंट होता है, एटमॉस्फेयर होता है, उससे स्टोरी में कितनी रियलिटी दिखती है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता है और स्टोरी को अच्छी बनाने के लिए सेटिंग देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब बढ़ते हैं अपने अगले एलिमेंट की ओर। तो फोर्थ एलिमेंट हमारा क्या है? फोर्थ एलिमेंट है कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, मैंने आपको अभी पहले जब क्लियर मैं कर रहा था तो कॉन्फ्लिक्ट बताया था कि कन्फ्यूज़न होती है, है ना। इनर कंफ्यूज, इनर कॉन्फ्लिक्ट और एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट दोनों चीज़ दो, दो तरह के होती हैं कॉन्फ्लिक्ट्स। तो समझते क्या होता है, conflict is closely linked to the theme of a narrative as it motivates the characters and affects the plot. It usually surfaces when the protagonist, मैंने आपको बताया था प्रोटैगनिस्ट कौन होता है, मेन कैरेक्टर जो होता है, फेसेस एन ऑब्स्टिकल और हार्डशिप। मतलब इसका क्या हुआ कि जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो एक थीम जो होता है कहानी का, वो नैरेटिव के अकॉर्डिंग बताने के लिए जो कैरेक्टर होता है उसके साथ कोई ऑब्स्टिकल या हार्डशिप हो जाती है। ये आपको नहीं समझ में आया होगा, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज बताता हूँ। देखिए, कॉन्फ्लिक्ट इनर कन्फ्यूज़न या फिर आउटर कन्फ्यूज़न को बोलते हैं, ठीक। कॉन्फ्लिक्ट मतलब कन्फ्यूज़न होता है, ठीक है। अब जब तक कोई भी मेन जो हमारा कैरेक्टर है वो कोई गलती नहीं करेगा तब तक उसके साथ कठिनाइयाँ कैसे आएंगी मूवी में या Short Story में। कठिनाइयाँ नहीं आएंगी तो उसका हल कैसे निकलेगा, हल नहीं निकलेगा तो मूवी या Short Story ख़त्म कैसे होगी, है ना। तो ये जो कठिनाइयाँ आती हैं वो किसी न किसी गलती की वजह से आती है मेन कैरेक्टर के, है ना, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई। तो वो जो गलती का कारण होता है, वो गलती क्यों होती है, मन में कन्फ्यूज़न होता है या फिर सामने कोई कन्फ्यूज़न स्टेट, कंफ्यूजिंग टाइम चल रहा होता है उसकी वजह से। तो वही जो गलती होती है मेन कैरेक्टर से, वो गलती जिस वजह से होती है वो हमारा कॉन्फ्लिक्ट कहलाता है, जिसकी वो जिस उस गलती की वजह से ही हमारा प्लॉट क्या होता है, अफेक्ट होता है। प्लॉट मतलब आगे बढ़ता है, प्लॉट प्रभावित होता है, ठीक है, कोई भी कहानी आगे बढ़ती है, ये होता है हमारा कॉन्फ्लिक्ट। अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट दो तरह के होते हैं, इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट और एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट। इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट आपको आराम से समझ में आ जाएगा। अगर अभी तो खैर आप, मुझे ये नहीं पता कि आपने हैमलेट पढ़ा या नहीं पढ़ा, वैसे बहुत ज़्यादा फेमस एक प्ले है, एक ड्रामा है विलियम शेक्सपियर का हैमलेट, एक ट्रेजिडी है जिसमें कॉन्फ्लिक्ट दिखाया जाता है प्रिंस हैमलेट का, है ना। तो प्रिंस हैमलेट क्या करते हैं, जब वो अपने फादर का बदला लेते हैं क्लॉडियस से, वो जाते हैं उनको मारने, देखते हैं क्लॉडियस प्रेयर कर रहा होता है, तो उसके मन में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, कन्फ्यूज़न हो जाता है कि मैं इस किंग को मारूं या नहीं मारूं, क्योंकि किंग ने मेरे बाप को मारा है इसलिए इसको मारना तो ज़रूरी है।
और जब मैं इसको मार देता हूँ और अब ये प्रेयर कर रहा है, तो प्रेयर करने के बाद ये कहाँ जाएगा, इसको मैं मारूंगा तो ये स्वर्ग में जाएगा, हेवन में जाएगा। मैं नहीं चाहता ये हेवन में जाए, ये हेल में जाना चाहिए इसको। इसलिए वो इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से वो उसको नहीं मार पाता, वरना कहानी वहीं ख़त्म हो जाती। तो यही होता है कि इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट, मन में आदमी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है कि हम ये काम करें या ना करें। हैमलेट की एक बहुत ही फेमस लाइन है, टू बी और नॉट टू बी, ठीक है। तो ये हैमलेट एक बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल है। अगर आपने हैमलेट नहीं पढ़ी है तो मैं आपको बहुत जल्दी एक वीडियो भेजूंगा, वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप हैमलेट की स्टोरी बहुत अच्छे से जान सकते हैं। तो उसके लिए बस थोड़ा सा वेट करें, फिलहाल आप इस पर ध्यान दीजिए। तो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, जब आदमी अपने अंदर से कंफ्यूज होकर के कोई चीज़ नहीं कर पाता है। एक्सटर्नल कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है, जब सामने कोई फिजिकली रूप में कोई भी ऐसा, अ, सिचुएशन दिख जाता है जिससे कि, अ, इंसान या फिर जो मेन कैरेक्टर होता है वो कंफ्यूज हो जाता है। तो ये दोनों हमारे कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। ये हमारा कॉन्फ्लिक्ट का चीज़ क्लियर हो गया, ठीक है। अब अगले अपने, अ, अपने अगले उस पर बढ़ते हैं, एलिमेंट पे बढ़ते हैं Short Story के, वो थीम, <clears throat> ठीक है। तो थीम क्या है, हमारा पांचवा और आखिरी एलिमेंट है Short stories का। थीम क्या होता है, a theme is what children would call the moral of the story. बच्चे जिसको एक स्टोरी का मॉरल कहते हैं, कहते हैं ना बच्चों इस स्टोरी से हमको क्या सीख मिली, तो जो सीख मिलती है वो हमारा क्या कहलाता है, थीम कहलाता है। It can be subject of the story और an idea that runs throughout it, और simply the message that is conveyed from the writer to the reader through the short story. ये क्या हो सकता है, सब्जेक्ट हो सकता है स्टोरी का, स्टोरी का सब्जेक्ट मतलब स्टोरी के बारे में, या फिर क्या हो सकता है, आइडिया हो सकता है जो कि पूरे स्टोरी में चलती रही, या फिर एक सिंपल वे में कोई मैसेज हो सकता है जो कि राइटर अपने रीडर के लिए Short Story से देना चाह रहा हो, ठीक है। तो वो होता है हमारा थीम। आई होप आपको आज की ये वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है, किसी प्रकार का आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रहा है, तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और, अ, आगे आपके सिलेबस से रिलेटेड, आपके literature से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली हैं, तो उसके लिए आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि कोई भी मैं वीडियो अगर अपलोड करता हूं तो आप तक वो बहुत ही आसानी से सबसे पहले पहुंच जाए, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।